हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel ideal Dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए लर्निंग आउटकम आधारित लर्निंग ऐप सामग्री के अंतर्गत विषय गणित लेके आए हैं, जो कक्षा आठवीं के लिए है और इस पुस्तक को मध्य प्रदेश राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल द्वारा बनाया गया है। किस सत्र के लिए बनाया गया है? सत्र 2022-23। चलिए देखते हैं कक्षा आठवीं विषय गणित के अंतर्गत वर्कशीट 33। वर्कशीट 33 में क्या दिया है? आसन्न कोण एवं शीर्षाभिमुख कोण। आसन्न कोण क्या होते हैं और शीर्षाभिमुख कोण को क्या होते हैं, इनके बारे में आपको हम बताएंगे। देखिए यहाँ पे उदाहरण दिया हुआ है, आसन्न कोण की पहचान या आसन्न कोण की परिभाषा क्या होगी वह बता देंगे अभी। देखिए यहाँ पे ये क्या है, एक बिंदु है ओ, ये ओ से एक किरण ओ ए है, एक किरण क्या है ओ बी, और एक किरण क्या है ओ सी, क्या है ओ सी है। इसमें आसन्न कोणों के युग्म कौन कौन से बन रहे हैं ये देख सकते हैं आप। ए ओ कोण ए ओ बी, ये कोण ए ओ बी एक आसन्न कोण हो गया, और दूसरा आसन्न कोण क्या हो गया आपका कोण बी ओ सी, तो ये क्या हो गए आसन्न कोण हो गए। तो इस प्रकार से यहाँ पे आसन्न कोणों की पहचान हो सकती है कि एक ही बिंदु पर एक उभयनिष्ठ बिंदु से बने हुए जो होते हैं आसन्न कोण होते हैं। इसी प्रकार इसका अभ्यास नंबर एक में दिया हुआ है। यहाँ क्या कहा है देखिए, इसमें दिया है आसन्न कोण के दो युग्म। अब देखिए यहाँ पे ये ओ डी एक किरण हो गई, दूसरी ओ ए एक किरण हो गई, ओ बी एक किरण, ओ सी एक किरण, ये किरण है। इस प्रकार से यहाँ पे इनके हमको क्या बताना है, आसन्न कोण बना बताना है। तो देखिए यहाँ से ये ए ओ ए ओ बी, ये ए ओ बी एक आसन्न कोण हो गया। फिर इसी का दूसरा आसन्न कोण क्या बनेगा, बी ओ सी, ये हो गए दो युग्म हो गए ए ओ बी और बी ओ सी। इसका दूसरा युग्म क्या, दूसरा नंबर का देखिए क्या बन जाएगा, डी ओ सी, ये वाला दिख रहा है आपको ये, और फिर बन जाएगा सी ओ बी। तो इस प्रकार से आसन्न कोण के दो युग्म बता दिए आपको। ये अभ्यास प्रश्न एक हुआ कंप्लीट। इसी का नंबर दो दिया हुआ है, देखिए इसमें क्या दिया है, यहाँ पे भी आसन्न कोण के तीन युग्म बताना है, तीन जोड़े बताना है। तो पहला जोड़ा बन जाएगा एक्स ओ वाई और दूसरा एक्स ओ जेड। फिर सेकंड नंबर में जेड ओ एक्स और वाई, ये जेड ओ एक्स बन गया। फिर क्या बन गया वाई ओ जेड, ये दो युग्म हो गए। फिर वाई ओ जेड और एक्स ओ वाई, इस प्रकार से इसके युग्म बन गए।
इसमें ये भी देखिए, यहाँ परिभाषा दी है, जब किसी कोण के बीच में उभयनिष्ठ बिंदु से रेखा खींची जाए तो इससे बनने वाले दोनों कोण आसन्न कोण कहलाते हैं। <clears throat> अब देखिए इसके बाद शीर्षाभिमुख कोण क्या कहा है, शीर्षाभिमुख कोण की परिभाषा दिया है, यदि दो रेखाएं एक दूसरे को प्रच्छेद करती हैं, प्रच्छेद करती हैं का अर्थ हुआ काटती हैं, तो इस प्रकार बने कोण शीर्षाभिमुख कोण कहलाते हैं। तो देखते हैं शीर्षाभिमुख कोण के बारे में बताया। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे दो रेखा एक दूसरे को प्रच्छेद कर रही है। देखिए एक रेखा ये हो गई आपकी, दिख रही है रेखा, ये सी डी एक रेखा हो गई है और दूसरी ए बी। ये दो रेखा है आपको, ये दोनों क्या कर रही हैं, एक दूसरे को प्रच्छेद कर रही हैं। क्या कर रही हैं, प्रच्छेद कर रही हैं। अब ये जो प्रच्छेद कर रही हैं तो अब इनके शीर्षाभिमुख कोण बताएंगे हम। तो यहाँ पे जो कोण बनता है, यहाँ पे जो कोण बनेगा आपका ये वाला कोण और उसके शीर्षाभिमुख यानी शीर्ष के सामने वाला ये कोण, यानी कौन कौन से हो गए, यहाँ पे ओ लिखा हुआ है, इसको देख सकते हैं आप। ए ओ सी का शीर्षाभिमुख कोण क्या होगा, बी ओ डी। इसी प्रकार एक शीर्षाभिमुख कोण इधर बनेगा, ये बी ओ सी का शीर्षाभिमुख कोण क्या हो गया, ए ओ डी। तो इस प्रकार आमने सामने, जैसे या, इसके यहाँ पे जो दिख रहा है इसके सामने वाला ये शीर्षाभिमुख कोण होगा और इसके सामने का शीर्षाभिमुख कोण ये होगा। तो इस प्रकार शीर्षाभिमुख कोण का उदाहरण दिया हुआ था। देखिए यहाँ दिया है शीर्षाभिमुख कोण बराबर होते हैं, कौन सा, ए ओ सी, ए ओ सी बराबर बी ओ डी और बी ओ सी, बी ओ सी बराबर ए ओ डी। ये शीर्षाभिमुख कोण कैसे होते हैं, बराबर होते हैं। अब यहाँ पे हमको एक प्रश्न दिया हल करने के लिए। देखिए ये बना हुआ है, ये यहाँ क्या क्या लिखा है देख सकते हैं आप, पी क्यू आर एस और बीच वाला बिंदु क्या कहलाता है, ओ। ये क्या हो गया, ओ हो गया। अब इनके शीर्षाभिमुख कोण कौन कौन से होंगे, तो एक हो जाएगा आपका आर ओ पी, ये वाला कोण आर ओ पी, यहाँ पे इसका शीर्षाभिमुख कोण कौन सा होगा, उसके सामने वाला ये, ये हो गया। तो आर ओ पी बराबर क्यू ओ एस और सेकेंड नंबर का क्या बनेगा, आर ओ क्यू बराबर पी ओ एस। तो इस प्रकार इसके शीर्षाभिमुख कोण हो गए, यानी कि आपको ये ध्यान रखना, इसके सामने का ये वाला शीर्षाभिमुख कोण कहलाएगा और इसके सामने का ये। और इसको हम पढ़ेंगे तो जो बीच में आता है कोण जहाँ पे बनता है उसे कहाँ लिखते हैं, बीच में। जैसे ओ पे कोण बन रहा है ये, तो ओ को हमने बीच में लिख दिया है। नेक्स्ट अगला देखते हैं, इसका सेकंड नंबर का प्रश्न क्या दिया है, इसके भी शीर्षाभिमुख कोण बताना। तो ये कोण एक है, इसका शीर्षाभिमुख कोण क्या होगा तीन, और कोण दो का शीर्षाभिमुख कोण चार। तो इस प्रकार से यहाँ पे आपको आसन्न कोण और शीर्षाभिमुख कोण बताए। नेक्स्ट अगली वर्कशीट चौंतीस देखते हैं। इसमें कोणों का वर्गीकरण करना है। कोण कितने होते हैं, समकोण होता है, अधिक कोण होता है, न्यून कोण होता है, प्रतिवर्ती कोण होता है, ऋजु कोण होता है और संपूरक कोण होता है। समकोण क्या होता है, जो कोण नब्बे अंश का होता है वह समकोण कहलाता है। न्यून कोण कौन से होते हैं, जो नब्बे से कम और शून्य से अधिक होते हैं वह न्यून कोण होते हैं। और जो नब्बे से अधिक होते हैं लेकिन एक सौ अस्सी से कम होते हैं वह कौन से कोण कहलाते हैं, अधिक कोण। और प्रतिवर्ती कोण एक सौ अस्सी के नीचे जो आते हैं, एक सौ अस्सी के बाद प्रतिवर्ती कोण और ऋजु कोण, एक सौ अस्सी अंश का कोण ऋजु कोण कहलाता है। और जो पूरा एक चक्र वृत्ताकार चक्र बन वृत्त बन जाता है वह संपूरक कोण होते हैं। तो ये कोण के बारे में बता दी यहाँ पे। अब इसमें दिया है प्रश्न क्या दिया है देखिए यहाँ पे, प्रयास करें। ऊपर बने डॉट ग्रिड, ये डॉट बिंदु दिए हुए हैं, से किन्हीं तीन बिंदुओं को मिलाकर कोण की आकृति बनाइए तथा तालिका में लिखे एवं कोण को रंगीन कीजिए। देखिए हमने यहाँ पे तालिका में बनाया ये नंबर एक का कोण, ये तीन बिंदुओं से बना कोण है। आप देख सकते हैं ये नीले कलर से बना हुआ है और ये सीधा बिल्कुल नब्बे अंश का कोण बन रहा है। फिर नंबर दो ये अधिक कोण बन रहा है, नंबर तीन न्यून कोण बन रहा है, नंबर चार प्रतिवर्ती कोण बन रहा है, नंबर पाँच ऋजु कोण बन रहा है और नंबर छः संपूरक कोण। तो इस प्रकार से आप कलर से, अलग-अलग कलर से यहाँ पे तीन बिंदुओं को मिलाते हुए कोण बना सकते हैं। फिर उसके बाद उन्हें ये इस आकृति में भर देना है। तालिका में लिखे एवं कोण को रंगीन कीजिए और कोण को रंगीन कर दें। जैसे आकृति एक का नीला रंग था, कौन सा कोण बन रहा है, समकोण। आकृति दो में लाल रंग है, अधिक कोण बन रहा है। आकृति तीन में काला रंग है, न्यून कोण बन रहा है। आकृति चार में लाल रंग है, प्रतिवर्ती कोण बन रहा है। और आकृति पाँच में हरा रंग है जो ऋजु कोण बनाता है। आकृति छः पीला रंग जो संपूर्ण कोण बनाते हैं। तो हमने समकोण क्या होता है, जो नब्बे अंश का होता है वह समकोण है, जो नब्बे अंश से अधिक होता है लेकिन एक सौ अस्सी से कम होता है वह अधिक कोण होता है। न्यून कोण शून्य से अधिक लेकिन नब्बे से कम वह न्यून कोण कहलाते हैं। प्रतिवर्ती कोण जो नीचे की ओर बनते हैं और ऋजु कोण जिनका माप एक सौ अस्सी अंश होती है, जो एक सरल रेखा के रूप में दिखाई देते हैं। और संपूरक कोण इसकी माप तीन सौ साठ अंश होती है जो वृत्ताकार होता है। तो इस प्रकार से यहाँ पे हमने आपको कोणों के बारे में बता दिए, समकोण न्यून कोण किसे कहते हैं। तो आपको वर्कशीट तैंतीस और चौंतीस यहाँ पे कंप्लीट की हमने। यदि ये वर्कशीट तैंतीस और चौंतीस आपके समझ आई है तो आप हमारे channel ideal Dev classes subscribe कीजिए, लाइक कीजिए और अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए।